फिल्हाल राज ठाकरे ने ट्वीट करते हुए लिखा कि धार्मिक सलों खासकर मस्जिदों से लौड स्पीकर हटाने के लिए योगी सरकार को मैं तहे दिल से बढ़ाई देता हूँ और उनका आभारी हूँ उन्हाने उद्व ठाकरे पर तंज कस्ते हुए आगे लिखा है कि दुर्भाग्य से महराश्ट्र में योगी नहीं भोगी की सरकार है और आज ठाकरे भी अब पुन है विशुद हिंदुतू की राजनिती पर आचुके हैं मुलायम सिंग और आजम खान अपनी सरकार के दारान हिंदू फेस्टिवल्स पर जिस तरीके से बिजली की विवस्था करते थे मेरे ख्याल से उसी तरीके से योगी जी भी अव मुस्लिम और अन्य धर्मो के फेस्टिवल पर भी वैसी ही बिंजले की वेश्थी विवस्था योगी जी भी करेंगे मैं समयता हूँ सोनिया माता की पूजा करने वाले उदव ठाकरे और भारत माता की पूजा करने वाले राज ठाकरे के बीच का जो फर्क है वो अब देश ने साफ साफ देख लिया है और लगता है कि अब राज ठाकरे नाम का जो उट है वो सही करवट बैट गया है जिसके कारण महराष्ट में इटली की मंदोदरी की लंका जल्दी ही जलने वाली है और भारते जंदा पार्टी को महराष्ट पर विजय पता का लहराने में अब अधिक समय नहीं लगेगा ऐसा मैं इसले कहा रहा हूँ क्योंकि जहां इस समय देश में हनुआन चालिसा और अजान विवाद के बीच में महराष्ट नवनिर्मान सेना यानि के मन से कि प्रमुख राज ठाकरे ने धार्मिक स्थलों से लाउड स्पीकर हटाने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अदेतनात को बधाई दी है और साथ ही साथ उन्होंने अपने चचेरे भाई और महराष्ट के मुख्यमंत्री उधब ठाकरे पर कड़ा निशाना साधा है अब ऐसे में जिस तरीके से राज ठाकरे एक प्रकर हिंदुवादी नेता के तोर पे नजर आ रहे हैं वो भविश्य के ले महराष्ट के एक बहुत अच्छे लीडर साबित हो सकते हैं अब जब से महराष्ट में शिव सेना ने सत्ता प्राक्ति हेतु कॉंग्रेस से गठबंदन किया और फिर खास कर सुशान सिंग राजपूत की रहसे में इमृत्यू के केस में शिव सेना के जो तमाम कारे करता हैं उनके विवार से नाराज महराष्ट के कई हिंदु वोटर अब राज ठाक्रे से सही उम्मीद लगा रहे हैं और राज ठाक्रे भी अब पुनहें विशुद हिंदुत्यू की राजनिती पर आ चुके हैं ऐसे में यदि राज ठाक्रे भारते जिंता पार्टी का साथ दें और अपने संगठन महराष्ट नवनिर्वान सेना को बहतर मै वक्ता रखकर यदि रूटीन लेवरपल न्यूज चैनल की डिवेट्स में भाग लें तो आने वाले वक्त में महराष्ट की राजनिती में सबसे बड़े पदों में से एक पर राज ठाक्रे आसीन हो सकते हैं इसके लिए यदि उन्हें मेरी मैनेजमेंट कंसल्टिंग की भ प्रदान कर सकता हूं फिल्हाल राज ठाकरे ने ट्वीट करते हुए लिखा कि धार्मिक स्थलों खासकर मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाने के लिए योगी सरकार को मैं तहे दिल से बढ़ाई देता हूं और उनका आभारी हूं उन्हाने उद्धव ठाकरे पर तंज कस पताया कि ये कारवाई हाई कोर्ट के 2018 के आदेश का अधुपालन कराया जाने के लिए शासन के निर्देश पर करी गई है अभी सभीहान के तहत अभी तक 40,000 से भी जादा बैठके धर्म गुरूओं और धर्मस्तलों की समीतियों पर साथ-साथ थानया लेवल पर भी करी ग दिकार मतलब एक व्यक्ति तो जो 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 से लाउड स्पीकर बजा रहा है वहीं दूसरी और दूसरा जो है उसके बच्चे पढ़ाई लिखाई नहीं कर पा रहे हैं तो कहीं नहीं हमें कानून का एक बैलेंस बनाना बहुत आवश्यक है अब ऐसे में राज ठाकरे का खुल लाउड स्पीकर का इस्तिमाल करेंगे मुसल्मानों को इस समझना चाहिए कि धर्म जो है कानून से बड़ा नहीं है तीन मई के बाद मैं देखूँगा कि क्या करना है तो आप समझ सकते हैं कि राज ठाकरे का जो अब ये हिंदू वादी स्टेंस है इस से महराष्ट के और बड़ी ख़बर आ चुकी है कि अखिलेश यादव पर बड़ा खुलासा है जी हां अखिलेश यादव देश किसी भी वक्त छोड़कर भाग सकते हैं और ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं ऐसा कहना है स्वेम बसपा सुप्रीमो मायवती जी का आपको बता देते हैं कि बसपा स राश्च्रपती बनना नहीं है इस बाद का क्या अर्थ है मैं समाता हूं जिन लोगों को राजनिती के अच्छी समझ है वो अभी तक समझ चुके होंगे और बैठे-बैठे मुस्करा रहे होंगे अब पी-म और सी-म बनने का सपना मायवती इस से में देख रही है लेकिन व और पी-म बनना ही उनका अगला गोल है अब उनका कहना है कि सपा के कारण ही वो भाजपा सत्ता में आई क्योंकि सपा के कारण पूरा चुना धुर्वी करण पर हो गया मैवती ने कहा कि मुस्लिम दलितों के बोट में बहुत ताकत है ये लोग यदि जोड़ जाएं तो मु पर भारती जनता पार्टी में भी ये पुराने समारक और पार्क बदहाली के शिकार है वरतमान सरकार का ध्यान अकर्शित करने के लिए ये प्रतिनिदी मंडल सीम योगी जी से मिलने गया अब मायवती ने कहा कि रमजान के महीने में बिजली कटोती हो रही है जो कि ठीक न जारान हिंदू फेस्टिवल्स पर जिस तरीके से बिजली की वेश्था करते हैं मेरे खाल से उसी तरीके से योगी जी अगर मुस्लिम और अन्य धर्मों के फेस्टिवल्स पर भी वैसी बिजली की वेश्था योगी जी करेंगे मैं समता हम इसी बीच एक और बड़ी सालों में बैडों की संख्या 30 से 50 और पी एस सी में 4 से 10 करी जा रही है अस्पताल की अन्य सुविदाओं में भी विस्तार किया जा रहा है वो बुद्धुवार को प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की विडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये हो रहे मुख्य मंत्रियों के समवाद इसमें से गाज़बाद में 288 में गौतम बुद्ध नगर में 67 में वहीं महज 19 संक्रमित जो लोग हैं वो अस्पताल में भरती हैं ये पहले से ही विविद्न बेमारियों से पीलित हैं प्रधेश सरकार इनके स्वास्थे पर लगाता नजर बनाता रख रही है और उन्होंन अंद्री ने कहा कि सरकार भविषय की चुनातियों के मद्य नजर सभी जरूरी इंतिजाम भी कर रही है प्रदेश में 508 oxygen प्लांट चल रहे हैं 42,000 से अधिक oxygen concentrator उपलग्द हैं उन्होंने ये भी कहा कि कोवीड की चुनातियों के बीच प्रदेश के राजस्व में लगब प्रदेश भी इससे में काफी मंदी को जेल रहे हैं ऐसे में उत्रप्रदेश निर्यात यदि कोवीड काल में 30 प्रतिशत बढ़ गया है तो अपने आम में बहुत बड़ी बात है सरकार का ये भी कहना है कि जो कोवीड टेस्ट हो रहे हैं और पॉजिटिव पाया जारे लोगों के सेंपल्स की जो जीनोम सिक्वेंसिंग है वो भी करी जा रही है अभी तक के सभी प्रणामों में ओमिक्रॉन अथवा इसके जो सब वेरियंस हैं उनके ही होने की पुष्ट गया पूरी दुनिया में तो उससे एक बात तो दिखती है कि योगी अदितिनाथ केवल एक अच्छे पॉलिटीशन ही नहीं अपने आपने एक बहुत अच्छे एड्मिनिस्ट्रेटर भी हैं अच्छे प्रशासक भी हैं और पुले प्रदेश को वेल मैनेज तरीके से रख सिचुएशन आई योगी जी ने बहतर से बहतर ही परफॉर्म किया तो यह तो आप जानते हैं चाहे कोई स्कूल हो या चाहे कोई company हो हमेशा जो better perform करता है चाहे student हो या कोई manager हो हमेशा उन्हीं को ही वरियता दी जाती है promotions के समय पे तो उसी प्रकार आने वाले समय में मैं समातना हूँ भारते जन्ता पार्टी भी अपनी तरफ से प्राइम मिनिस्टर के candidate के लिए योगी जी को अवश्य खड़ा करेगी अभी के लिए के वाले इतना ही अगर आपको एक ख़बर पसंद आई हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन जरूर दमाए जैहिन जैभारत परमस्कार